वहन अधिनियम की अभेलना तत सार्विनिक स्थान पर धोमरपान के लिए संगडा पोलिस ने किये साथ चालान घर से गायब हुआ वे सहारा महिला से रेप का आरोपी वहन अधिनियम की अभेलना तक सार्जिनिक्स्तान पर धूमरपान के लिए संगड़ा पूलिस द्वारा शुपरपार को गुल साथ चालान किये गए कस्पे में ट्रेफिक वबस्ता देख रहे मोख्या रेक्षी खुशाल चंत्वारा जहां अभेलना पर आधाधर जिन लोगों के चालान किये गए वहीं सार्जिनिक्स्तान पर धूमरपान के लिए भी एक शक्स का कोटपा के तहट चालान हुआ गत महा से परदेश सरकार द्वारा बाहन अधिनियम के तहट जुर्माना दर कई गुना बढ़ाये जाने के चलते ज्यातातर लोगों अब सेम डे में चालान का भुखतान नहीं कर रहे हैं जुर्माना रशी वसूलने के लिए अपरदेश सरकार द्वारा केवल सब इंस्पेक्टर स्तर के पूलिस अधिकारी को ही अधिकरित किया गया है उपमंडल संगणा के अंतर गताने वाली सागना पंचायत में बेसाहरा महिला से रेप का आरोपी शक्स आप घर से गाया बताया जा रहा है हलाकि जानकारी के मुदाविक पूलिस उप्छक्स की तलाश जारी रखे हुए हैं गुरुवार को संगणा अस्पताल में महिला चिकित्सक मौजूदना होने के चलते पीडिता को मेडिकल जार्ज के लिए मसी एस नाहान भेजा गया था स्वास्तेखंड संगणा में आज कुल 921 लोगों को लगी कोविड वैक्सीन 770 ने लगाई फास्ट डोज मेडिकल ब्लोग संगणा में शुकुरवार को कुल 921 लोगों को कोविड वैक्सीन लगाई गई इन में से 770 लोगों द्वारा जहां पहली डोज लगाई गई वहें अन्य लोगों द्वारा सेकिंड डोज आज लगाई गई सान्य प्रशासन स्वास्ति अधिकारियों अपंचायत प्रदिनियों द्वारा 31 अगस से पहले शेत्र की सभी 44 पंचायतों में 100 परसेंट वैक्सीनेशन की पूरी तैयारिया की जा रही है